कि Oppenheimer भाई बहुत ज़्यादा हाइप में है, पर भाई क्यों? Christopher Nolan जो कि भाई सिनेमा के अलग एक्सपीरियंस को देने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने भाई इस बार एक बायोपिक को क्यों ही चुना और IMAX के लिए इतना ज़्यादा बवाल क्यों मच रहा है और इस मूवी में Bhagwat Geeta से क्या रिलेटेड है, चलो इस बारे में बात करते हैं। सबसे पहले यार देखो बात करते हैं Christopher Nolan सर की। भाई ये बंदा वो जीनियस है जो कि भाई अगर फिल्म मेकर नहीं होता तो भाई ये बंदा पक्का साइंटिस्ट होता, क्योंकि यार जिस तरह के कॉन्सेप्ट से भाई ये बंदा मूवी बनाना पसंद करता है ना, वो भाई आम इंसान की सोच से बहुत बाहर है और ये जो भी मूवी बनाता है भाई वो मूवी एक एक्सपीरियंस बन जाती है। अभी हाल ही में भाई मैं डार्क नाइट देख के आया था, भाई पूरा शो फुल। इंटरस्टेलर मेरे को देखनी थी बट यार उसके लिए टिकट मुझे मिली नहीं, समझ रहे हो मतलब भाई ऑडियंस में भाई की क्या डिमांड है। और देखो बायोपिक बनाने का कहीं ना कहीं रीज़न ये भी है कि यार Christopher Nolan हमेशा यार अपने पिछले काम से कुछ हटकर हमेशा अगला काम करते हैं, मतलब कि वो डिफरेंट होगा और कुछ न्यू होगा और हमेशा की तरह वो सिनेमा के बैरियर्स को तोड़ के एक अलग बैरियर सेट करते हैं। खैर चलो नोलन सर के बारे में मैं एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाऊंगा उनकी सिनेमाटोग्राफी और उनकी लाइफ के बारे में। जब तक हम बात करते हैं Oppenheimer इनकी मूवी के बारे में जो कि आने वाली है जल्दी। ये मूवी बेस है देखो जे रॉबर्ट Oppenheimer पर, जिन्होंने कि भाई एटॉमिक बॉम्ब बनाया था जो कि भाई पूरी दुनिया को तबाह कर सकता था और उसको बनाने की इंस्पिरेशन उन्होंने कई बुक्स से ली थी, लेकिन सबसे बड़ी इंस्पिरेशन उनके लिए बनी थी Bhagwat Geeta, जिसमें कि उन्होंने ब्रह्मास्त्र के बारे में पढ़ा था और ब्रह्मास्त्र से ही इंस्पायर्ड होकर उन्होंने एटॉमिक बॉम्ब बनाया। और हमें उन्हीं के पॉइंट ऑफ व्यू से ये मूवी दिखने वाली है कि उनको दुनिया ने क्या देखा और वो और किस इंटेंशन से उन्होंने ये काम किया और वो क्या करना चाह रहे थे दुनिया में। अगर कल को देखो हमारे देश पर कुछ भी आँच आती है और हमें में कुछ भी स्पेशलिटी है तो यार हम लोग उस स्पेशलिटी को सर्व ज़रूर करेंगे अपने देश के लिए। तो वैसे ही Oppenheimer देखो एक फिजिसिस्ट थे जिनको अमेरिका ने काम दिया था कि उनको एक एटॉमिक बॉम्ब बनाना है, जिसके यार वो बिल्कुल खिलाफ थे कि यार वो इंसानियत को हार्म करने वाली कुछ भी चीज़ नहीं बनाना चाहते, लेकिन देश के कर्तव्य के लिए उनकी ड्यूटी थी, उनका कर्तव्य था जो कि उनको करना पड़ा। क्योंकि गीता से उनको समझ आया था कि भाई अपना कर्तव्य है जो वो निभाओ, क्योंकि कृष्ण जी ने ये बात अर्जुन से कही थी और उन्होंने उसी बात को इंस्पिरेशन मान के एटम बम को बनाया।
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Atom bomb बनाने के बाद Oppenheimer के पहले वर्ड थे now I am become the death of destroy this world, और ये सेम बात बोली थी कृष्ण जी ने महाभारत के टाइम में। तो यार तुम नॉर्मली अगर अभी भी किसी से पूछोगे कि भाई जिसने एटम बम बनाया वो इंसान कैसा होगा, तो भाई कोई भी बोलेगा कि भाई वो दरिंदा होगा। बट Oppenheimer सिर्फ अपना कर्तव्य निभा रहे थे अपने देश के प्रति, जबकि वो किसी को हार्म पहुंचाना या फिर किसी के साथ गलत करना या फिर किसी को मारना नहीं चाहते थे। अब ये तो बात हो गई इस मूवी की हिस्ट्री की, बट फिर भी ये मूवी इतनी ज़्यादा स्पेशल क्यों है? पहले तो यार देखो इस मूवी में ए लिस्टेड एक्टर्स है सभी के सभी, भाई एक से बढ़ के एक। अब देखो इस मूवी में कितने भी बड़े एक्टर हों, लेकिन सबसे ज़्यादा जो बड़ा रीज़न है इस मूवी के हाइप में होने का वो सिर्फ Christopher Nolan सर हैं, क्योंकि भाई नोलन सर जाने जाते हैं एक सिनेमा एक्सपीरियंस देने के लिए। देखो इस मूवी का बजट है सिर्फ 800 करोड़, जो कि सेम आदि पुरुष का भी था। हर जगह क्यों आ जाता है आदि पुरुष?
मुझे क्यों तोड़ा?
बट आदि पुरुष मूवी यार पूरी की पूरी देखो C G I V F X में बनी थी और वो भी अच्छा नहीं था। बट Oppenheimer मूवी भाई बिल्कुल भी इसमें CGI use नहीं किया है। हाँ कहीं कहीं पे वी एफ एक्स यूज़ किया है सीन को इन्हेंस करने के लिए। जो बॉम्ब फटेगा वो भी भाई असली है, बट वो एक छोटा बॉम्ब होगा जिसको कि इन्हेंस करके हमें दिखाया जाएगा और उसको उस सीन में शायद वी एफ एक्स यूज़ हुए हैं। बट ये मूवी बिना CGI के बनी है।
उसका रीज़न देखो ये भी है कि यार नोलन सर को कभी भी वीएफएक्स या सीजीआई यूज़ करना पसंद नहीं है। वो जितना ज़्यादा हो सके अपनी मूवी को रियल रखते हैं। चाहे तो तुम उनकी पुरानी मूवीज़ का रिकॉर्ड उठा के देख लो। inception के जीरो ग्रेविटी सीन के लिए उन्होंने भाई लिटरली पूरा का पूरा ये सेट बनाया था। डार्क नाइट में इस सीन में ये ट्रक रियल में पलटा था उन्होंने। टेनेट मूवी ने भाई उन्होंने लिटरली एक प्लेन खरीद के तोड़ दिया। और डार्क नाइट राइज के इस सीन के लिए सिर्फ एक सेकंड का सीन है ये, और सिर्फ इस सीन को रियल शूट करने के लिए Christopher Nolan ने इंडिया विजिट किया था और वो आए और इसको शूट करके और चलते बने। इतना ट्रैवल उन्होंने सिर्फ किस लिए किया? ताकि एक Realisam बना रहा है मूवी में। और अब इस मूवी में उन्होंने एक रियल बॉम्ब भी फोड़ा है। इस मूवी की स्टोरी फर्स्ट पर्सन होगी जो कि Oppenheimer खुद अपनी कहानी को बताएंगे। और ये दुनिया में पहली मूवी है जो कि भाई पूरी तरह से IMAX कैमरा से शूट हुई है। देखो IMAX एक कंपनी है कैमरा की जिसके पास अपने स्पेशल 26 कैमरा है, जिनको कि वो सेल नहीं करती, वो रेंट पे देती है, जिसका एक हफ्ते का किराया तेरह लाख रुपए है। इससे पहले IMAX कैमरा और भी थे, लेकिन अपनी पूरी लाइफ में भाई तीन कैमरे तो खुद Christopher Nolan सर ने तोड़े हैं। मूवी को देखो ब्लैक एंड वाइट में शूट करने के लिए इस मूवी के लिए एक अलग से कैमरा इन्वेंट किया गया, क्योंकि अगर ब्लैक एंड वाइट फिल्टर मारते मूवी की जो क्वालिटी है वो श्रिंक हो जाती है। बट नोलन भैया तो ठहरे नोलन भैया क्वालिटी के साथ तो बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो भाई उन्होंने एक अलग कैमरा बनवाया जो कि भाई ब्लैक एंड वाइट को अच्छे से शूट कर पाए। इस मूवी को देखो ब्लैक एंड वाइट और कलर में शूट करने की जरूरत क्या पड़ी? तो नोलन सर के हिसाब से कलर में वो सीन है जो Oppenheimer खुद बता रहे हैं और खुद मानते हैं, खुद समझा रहे हैं दुनिया को, लेकिन ब्लैक एंड वाइट में वो सीन है जो कि दुनिया उनके बारे में सोचती है। अब देखो सिनेमा की टेक्निकलिटीज़ के मामले में ये मूवी भाई बहुत आगे पहुंच चुकी है, तो भाई इसीलिए इस मूवी की इतनी ज़्यादा हाइप है। मुझे खुद यार इस मूवी की टिकट अभी तक नहीं मिली है और यार मैं इस मूवी को थोड़ा लेट से देख लूँगा, बट देखूंगा IMAX में ही। देखो इस मूवी को अगर नोलन सर नहीं बना रहे होते तो भाई शायद कोई भी पहले तो इस टॉपिक को टच नहीं करता, और अगर भाई करता भी तो भाई इस लेवल की टेक्नोलॉजी तो भाई यूज़ नहीं करता। यहाँ तक कि यार इस मूवी को देखने के लिए भाई नोलन सर ने खुद सीट सजेस्ट की है कि तुम्हें कौन सी सीट पे बैठ के इस मूवी का अच्छा एक्सपीरियंस मिलेगा।
Be about in the middle, uh, about a third of the way down from the top. That way you're about just above the center line height-wise. The viewpoint is great, and the sound, the low end in particular, the bassy sort of notes, it kind of rolls towards the
और देखो नोलन सर ने भाई खुद कंफर्म किया है कि ये मूवी तुम्हें एक रियल एटम बम वाला फील देगी। तो भाई जो बंदा भाई अपने आप को इतनी बार प्रूफ कर चुका है ना, उसकी बात में भाई कोई झूठ नहीं होगा। और भाई ये बंदा कर देगा यार। Man of Steel masterpiece क्यों है इसके बारे में जानने के लिए तुम मेरी ये वीडियो चेक कर सकते हो, और दुनिया की सबसे हॉरर मूवी के बारे में जानने के लिए ये वाली वीडियो चेक कर सकते हो। सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।